हेलो प्रिय छात्रों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं CTET exam July 2020 के लिए mp tet varg 3 exam के लिए बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र का मॉडल पेपर नंबर 12। अगर आप CTET mp tet varg 3 की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को जरूर देखें। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, स्क्रीन पर आप देख रहे हैं यहाँ पर very very most important question है। अगर आप आंसर जानते हैं तो कमेंट जरूर करेंगे। किस मनोवैज्ञानिक के अनुसार विकास एक सतत और धीमी प्रक्रिया है? Very very most important question है, जल्दी से कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी होगा, यानी स्किनर के अनुसार विकास एक सतत और धीमी प्रक्रिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, एग्जाम में बिल्कुल आ सकता है। आंसर जानते हैं आप तो कमेंट जरूर करेंगे। बाल अवस्था होती है 5 वर्ष तक, 12 वर्ष तक, 21 वर्ष तक या इनमें से कोई भी नहीं। नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर सेकंड का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी होगा, बाल अवस्था होती है आपकी 12 वर्ष तक। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, अगर आप आंसर जानते हैं तो कमेंट जरूर करेंगे। बहुत प्यारा क्वेश्चन है, व्यक्तित्व विकास की अवस्था है। Very very most important question है, कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। व्यक्तित्व विकास की अवस्था है। क्वेश्चन नंबर थर्ड, थर्ड का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन ए होगा, नोट कर लें, अधिगम एवं वृद्धि। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आंसर जानते हैं तो आप कमेंट जरूर करेंगे, ठीक है। विकास में वृद्धि से तात्पर्य क्या है? बहुत प्यारा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है। आंसर जानते हैं कमेंट जरूर करें। विकास में वृद्धि से तात्पर्य क्या होता है? ज्ञान में वृद्धि, संवेग में वृद्धि, वजन में वृद्धि या आकार, सोच, समझ, कौशलों में वृद्धि। नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर 4 का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, अगर आंसर जानते हैं तो जल्दी से कमेंट कर दें। परिपक्वता का संबंध होता है विकास से, वृद्धि से, सृजनात्मकता या रुचि। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी से कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर 5 का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ए, परिपक्वता का संबंध विकास से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है। तनाव और क्रोध की अवस्था कौन सी है? जल्दी से कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। तनाव और क्रोध की अवस्था होती है आपकी ऑप्शन सी होगा करेक्ट आंसर, किशोरावस्था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर 7, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। बालक का विकास परिणाम है वंशानुक्रम का, वातावरण का, वंशानुक्रम व वातावरण की अंतःक्रिया का या आर्थिक कारकों का। कमेंट करें क्वेश्चन नंबर 7 का करेक्ट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर 7 का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन सी होगा, वंशानुक्रम व वातावरण की अंतःक्रिया का। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, बहुत अच्छा क्वेश्चन है।
एक बच्चे की मानसिक आयु बारह है, वास्तविक आयु दस है, तो बुद्धि लब्धि क्या होगी? मानसिक आयु बारह है, वास्तविक आयु दस है, इंटू हंड्रेड होगा। इसका करेक्ट आंसर आएगा आपका बच्चों ऑप्शन क्वेश्चन नंबर एट का यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? बारह अपॉन दस होगा इंटू हंड्रेड होगा, ठीक है, यानी एक सौ बीस आंसर आएगा, यानी सी ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। नोट कर लें। ये सूत्र किसने दिया था बुद्धिलब्धि का, आप कमेंट करके बताएं हमें, हमें भी तो पता चले कि आप तैयारी कैसी कर रहे हैं। आप लोग कमेंट जरूर करें बुद्धिलब्धि का सूत्र किसने दिया। क्वेश्चन नंबर नाइन स्क्रीन पर शारीरिक विकास का क्षेत्र है। क्वेश्चन नंबर नाइन का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ए होगा, नोट कर ले, स्नायु मंडल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आता है परंतु बच्चे गलती कर देते हैं अक्सर। श्याम पट पर लिखते समय सबसे महत्वपूर्ण क्या होता है? अच्छी लिखावट, लेखन में स्पष्टता, बड़े अक्षरों में लिखना, छोटे अक्षरों में लिखना। क्वेश्चन नंबर टेन का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ए होगा करेक्ट आंसर, अच्छी लिखावट सही आंसर होगा, परंतु छात्र लेखन में स्पष्टता बी टिक करके आते हैं जो उनका आंसर गलत हो जाता है, नोट कर लें। श्याम पट पर लिखते समय सबसे महत्वपूर्ण होता है अच्छी लिखावट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आप लोग कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। शरीर के आकार में वृद्धि होती है क्योंकि, आपके पास चार ऑप्शन है, करेक्ट आंसर क्या होगा कमेंट करें। शारीरिक और गत्यात्मक विकास इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर बारह है स्क्रीन पर, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आप लोग कमेंट करेंगे बच्चों सही आंसर क्या होगा। मानसिक विकास को प्रभावित करने वाले कारक है वंशानुक्रम, परिवार का वातावरण, परिवार की सामाजिक स्थिति। तो नोट कर लें क्वेश्चन नंबर बारह का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी होगा, उपरोक्त सभी, उपरोक्त सभी कारक माना मानसिक विकास को प्रभावित करते हैं, मानसिक विकास, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, आप लोग कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के अनुसार संवेदी क्रियात्मक अवस्था होती है, करेक्ट आंसर क्या होगा आप लोग जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर थर्टीन बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, थर्टीन का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए होगा, जन्म से लेके दो वर्ष तक। नोट कर ले, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के अनुसार संवेदी क्रियात्मक अवस्था होती है जन्म से लेके दो वर्ष तक। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है स्क्रीन पर, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, कमेंट करें सही आंसर क्या होगा बच्चों। निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? लड़के बुद्धिमान होते हैं, लड़कियां अधिक बुद्धिमान होती हैं, बुद्धि का लिंग से कोई संबंध नहीं है, सामान्यतः लड़के लड़कियों से अधिक बुद्धिमान होते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, सत्य कथन को चुनना था, बुद्धि का लिंग से कोई संबंध नहीं होता। बिल्कुल फोर्टीन का सी करेक्ट आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है स्क्रीन पर, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, आप कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। परामर्श का उद्देश्य क्या होता है? परामर्श, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, फिफ्टीन का बच्चों करेक्ट आंसर क्या होगा, जल्दी से कमेंट करें। बच्चों का समझना, बच्चों की कमियों का कारण का पता लगाना, बच्चों का समायोजन में सहायता करना। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा डी, उपरोक्त सभी परामर्श के उद्देश्य होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर। आज का क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आंसर जानते हैं तो जल्दी से कमेंट करें। शिक्षक एवं विद्यार्थी के मध्य संबंध होना चाहिए, स्नेह का, विश्वास का, सम्मान का, या उपरोक्त सभी। जल्दी से कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। सिक्सटीन का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन डी होगा, ये सभी। शिक्षक और विद्यार्थी के मध्य संबंध होना चाहिए, स्नेह, विश्वास, सम्मान, बिल्कुल ये सभी इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है स्क्रीन पर, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, जल्दी से कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। बच्चों में नैतिकता की स्थापना के लिए सर्वोत्तम मार्ग है उन्हें धार्मिक पुस्तक पढ़ाना, शिक्षक का आदर्श रूप में व्यवहार करना, उनका मूल्य शिक्षा पर मूल्यांकन करना, उन्हें प्रातःकालीन सभा में उपदेश देना। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी होगा, नोट कर लें, शिक्षक का आदर्श रूप में व्यवहार करना। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एट्टीन है स्क्रीन पर, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, जल्दी से कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। शिक्षा में फ्रोबेल का महत्वपूर्ण योगदान था, इन्होंने किसका विकास किया? ठीक है, शिक्षण की कौन सी विधि बनाई, पद्धति। क्वेश्चन नंबर एटीन, एटीन का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका सी होगा, किंडरगार्टन प्रणाली। नोट कर लें, क्वेश्चन नंबर एटीन का करेक्ट आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है स्क्रीन पर, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, अच्छा है, एग्जाम में आ सकता है। आंसर जानते हैं तो कमेंट आप जरूर करेंगे। ठीक है, एक अच्छा अध्यापक विद्यार्थियों के मध्य बढ़ावा देता है प्रतियोगिता की भावना का, सहयोग की भावना का, प्रतिद्वंद्विता की भावना का या तटस्थता की भावना का। आंसर जानते हैं तो जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका बी होगा, नोट कर लें, सहयोग की भावना का। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का बी आंसर होगा आपका सहयोग की भावना का। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है स्क्रीन पर, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, आप लोग कमेंट जरूर करें इसका सही आंसर क्या होगा। ठीक है, शिक्षक की अति महत्वपूर्ण उद्देश्य क्या होता है, आप कमेंट करके बताएं शिक्षक का अति महत्वपूर्ण उद्देश्य क्या होता है। आजीविका कमाना, बच्चे का सर्वांगीण विकास करना, पढ़ना एवं लिखना सिखाना, बौद्धिका का विकास करना। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। मैं उम्मीद करता हूं कि सभी छात्र सही आंसर देंगे। शिक्षक का अति महत्वपूर्ण उद्देश्य क्या होता है। ट्वेंटी का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, आप लोग नोट कर लें, बी ऑप्शन करेक्ट होगा। शिक्षक का अति महत्वपूर्ण उद्देश्य होता है बच्चे यानी बालक का सर्वांगीण विकास करना।
ठीक है, तो दोस्तों आज के मॉडल पेपर में इतना ही काफ़ी है। हम आपसे बहुत जल्दी फिर मिलेंगे नेक्स्ट मॉडल पेपर के साथ। अगर आप CTET, MP TET, UP TET, NEET की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे वीडियो ज़रूर देखें। वीडियो के साथ आप लाइव क्लास अटेंड करें, वहाँ आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, हमारा आपसे वादा है। तो दोस्तों हम आपसे अब फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।